हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का UP ITIINSTRUCTOR के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप कटिंग में देख पा रहे होंगे कि एक कटिंग अखबार के माध्यम से निकाली गई है कि चालीस हज़ार पदों पर अगले माह से शुरू होंगी भर्तियाँ। जैसा कि आपको विदित होगा कि चुनाव का रिज़ल्ट आज आने वाला है, तो चुनाव यूपी में और बाकी के चार राज्यों में और चुनाव थे, वहाँ रिज़ल्ट चुनाव ख़त्म हो चुके हैं और रिज़ल्ट भी आज जहाँ तक है शाम तक क्लियर हो जाएंगे। तो चुनाव के बाद अब बारी आती है हमारे एग्ज़ाम्स के ऊपर। जितने भी पेंडिंग एग्ज़ाम UPSSSC की ओर से अभी तक रह गए हैं, उन सभी एग्ज़ाम्स पर अब UPSSSC जल्दी ही जल्द एक्शन लेने जा रही है। तो पहले बात करते हैं हम कि किस पद पर कितनी भर्तियां अभी शेष हैं। आप देख पा रहे होंगे अपने राइट साइड में ऊपर की जो सूची है आईटीआई अनुदेशक की, इसमें पाँच पच्चीस सौ चार वैकेंसियाँ हैं। लेखपाल में आठ हज़ार पचासी वैकेंसियाँ, ए एन एम में नौ हज़ार दो सौ बारह पद और गन्ना पर्यवेक्षक में पच्चीस सौ पद, कनिष्ठ सहायक में दो हज़ार पद, साथ ही साथ प्रयोगशाला सहायक में बारह सौ पद, ए ई ओ और जे ई के पद जो हैं वो बाईस सौ हैं, रोडवेज के पंद्रह सौ पद और सिंचाई विभाग के आठ सौ पद वर्तमान समय में अभी रिक्त हैं और ये सारे पद जो भरे जाने हैं। इनके ऑलरेडी सारे फॉर्म्स वगैरह फिलअप हो चुके हैं, सारा वेरिफिकेशन हो चुका है और सिर्फ और सिर्फ अब इनका एग्ज़ाम होना बाकी रह गया है। तो काफ़ी लंबे समय से UPSSSC के द्वारा जो भर्तियां हैं उन पर अंकुश लगाया गया था और काफ़ी स्लो प्रोसेस होने की वजह से अब तक ये एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो पाए हैं। देखिए, भर्तियों की अगर मैं बात करूं तो भर्तियां आती तो टाइम पर हैं, लेकिन ये भर्तियां जो हैं वो पूरी नहीं हो पाती हैं समय के अनुसार। लेकिन चुनाव जो है, अगर इनकी डेट फिक्स है तो फिक्स डेट में चुनाव भी हो जाते हैं और फिक्स डेट में रिजल्ट्स भी आते हैं। तो गवर्नमेंट को भी ये देखना चाहिए कि जो स्टूडेंट्स अपनी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि उनकी तो देखिए एज दर एज समय के अनुसार बढ़ती ही जा रही है और आपने कोविड के टाइम पर भी रिलैक्सेशन जैसे दो साल का या तीन साल का रिलैक्सेशन देना चाहिए था, तो आपने वो भी किसी भी वैकेंसी में प्रोवाइड नहीं किया है स्टूडेंट्स को। तो स्टूडेंट्स कहाँ यहाँ तक कहीं ना कहीं इस बारे में भी आपसे हताश है, तो आपको इस बारे पर भी ध्यान देना चाहिए कि आपसे ही, हम सभी स्टूडेंट्स से ही आपकी जो सरकार है वो चलती है और जो जितना भी आयोग के कर्मचारी हैं ये स्टूडेंट्स ही होते हैं जो आगे चलकर कर्मचारी या फिर कहीं ना कहीं बड़े पदों पर आसीन होते हैं। तो अब बात करते हैं इस कटिंग के बारे में। इस कटिंग में देख पा रहे होंगे लखनऊ से ये कटिंग जो है प्रकाशित है। शैलेंद्र श्रीवास्तव जी द्वारा ये जो रोजगार का एक जो अपना टॉपिक होता है एक अखबार में, इसमें ये इन्होंने प्रकाशित किया है। इन्होंने बताया है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग समूह गा के करीब चालीस हज़ार पदों पर अप्रैल से भर्तियां शुरू करेगा। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि अप्रैल माह से आपकी जो भर्तियां हैं उनकी प्रोसेस शुरू हो जाएगी, क्योंकि देखिए तीन या चार अप्रैल को ही UPSSSC JE दो हज़ार वैकेंसी की शुरुआत हो जाएगी। तो आप ये मानकर चलिए कि ITIINSTRUCTOR की भी जो वैकेंसी है वो कहीं ना कहीं बहुत ही जल्द आपकी जो है उस पर भी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अप्रैल, मार्च लास्ट या अप्रैल में आपका जो है वो सिलेबस आपका डिसाइड कर दिया जाएगा और एक महीने या डेढ़ महीने बाद आपका जो है मई या जून के महीने में आपका एग्ज़ाम करा लिया जाएगा और साथ ही साथ आपकी जुलाई या अगस्त महीने में आपकी जो है ज्वाइनिंग आपको दे दी जाएगी। तो ये आप मान कर चलिए कि बहुत ही जल्द आपका जो एग्ज़ाम है UP ITIINSTRUCTOR का वो होने की संभावना है। देखिए आगे बढ़ते हैं तो विभागों ने इन रिक्त पदों का ब्यौरा उसे मिल चुका है। तीन भर्तियों के लिए विज्ञापन भी निकाला गया है, लेकिन विधानसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लागू होने से इसे रोक दिया गया था। आयोग मौजूदा समय में विभागों से आई रिक्तियों का मिलान कर रहा है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि ऑलरेडी विभागों से जो रिक्तियों हैं उनका ब्यौरा ऑलरेडी दिया जा चुका है और उन पर वैकेंसियाँ भी निकाली गई हैं, फॉर्म भी भराए गए हैं, लेकिन चुनाव के चलते जो आचार संहिता लागू होने की वजह से इन पर रोक लगा दी गई थी। तो अब चुनाव का रिजल्ट आज शाम शाम तक आ ही जाएगा। तो साथ ही साथ आपकी ये मानकर चलिए कि जो भी भर्तियाँ आपकी पेंडिंग में थी अब उन पर प्रोसेस शुरू हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सामान्य योग्यता यानी इंटर या इसके समकक्ष और स्नातक तकनीकी दक्षता वाले पदों की भर्तियाँ एक साथ करेगा। इसके लिए एक साथ विज्ञापन निकालने की साथ ही परीक्षाएँ भी एक साथ कराई जाएँगी, जिससे तय समय के अंदर इन भर्तियों को पूरा करा लिया जाएगा। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि UPSSSC अब पैट के थ्रू एग्जाम आपका लेती है। पैट इसीलिए कराया गया था कि पैट इसीलिए कराया गया था कि आपकी जो भर्ती प्रक्रिया में जो थोड़ी देरी होती थी उससे बचने के लिए पैट को एक विकल्प के तौर पर चुना गया था। देखिए पैट कराने का उद्देश्य यही है कि जो भर्ती प्रक्रिया है जो स्लो हो रही थी कि सारी की सारी चीज़ें आपकी जो है वो एक सर्टेन टाइम के बाद कंप्लीट होती थी, एक निश्चित समय के बाद कंप्लीट नहीं हो पाती थी, तो उसमें वक्त ज़्यादा लगता था। तो उसी वक्त को कम करने के लिए आयोग ने पैट का एक ऑप्शन रखा था कि पैट के थ्रू जितनी भी भर्तियाँ हैं, जो जो कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे वो पैट स्कोर के कार्ड के तहत डायरेक्टली उस वैकेंसी में अप्लाई कर पाएंगे। तो यही है पैट। अब पैट का एग्ज़ाम दोबारा फिर से होने वाला है, तो इसके मद्देनज़र ये देखते हुए सरकार कोशिश करेगी कि पैट जो जिसके लिए लागू किया गया था वो अपनी उस बात पर खरा उतरे और साथ ही साथ वैकेंसियों को जल्द से जल्द पूरा कर सके। तो आप अपनी तैयारी को बनाए रखें और मैं कोशिश करूंगा कि आपको हर एक अपडेट आप तक जल्द से जल्द पहुंचा सकूं। Thank you.